कुलकाता रेपकान में CBI जबर्दस आक्शन मोड में है करॉप्शन केस की जाच भी शुरू हो चुकी है और 15 ठीकानों पर छापे मारी की गई है संधी गोश समेथ कई डॉक्टर्स के घर तलाशी हो रही है सर्थ और उधर संध्यरोय का आज पॉलिग्राफ टेस्ट भी हो रहा है तो कुलकाता रेपकान में 15 ठीकानों पर छापे मारी सुबे सबेरे ये अभी ब्रेकिंग न्यूज आप सभी तक हमने आज तक ने पहुँचाया था अब प्रिंसिपल डॉक्टर घोष के घर पर भी उनके दफ्तर पर भी CBI पहुची हुई उनके टीम पहुची है चापे मारी चल रहे है घोष के साथ दो और डॉक्टर्स के घरों पर भी चापे मारी हो रहे है ये तस्मीरे दिखा रहे हैं आपको भारी पॉलिस फोर्स के साथ CBI के टीम पहुंची तलाश ये भ्यान को बढ़ाते हुए कल शे लोगों का पॉलिग्राफ टेस्ट भी हुआ था और आज भी पॉलिग्राफ टेस्ट आरोपी संजर रॉयका और करप्शन केस में ये जो आक्शन है वो कापी थेस हो चुका है कुलकाता रेब कान में 15 छेकानों पर CBI के तरफ से रेड है आज जीकर हस्पिटल की पूर्ब अधख्ष डॉक्र संदीब घोश की घर पर इस वाक्ट CBI की रेड जारी है अब देख सकते हैं वाला जी निवास जो संदीब घोश की घर है कुलकाता की बेले घटा इलाके में ये घर में रहता है आज जीकर हस्पिटल की पूर्ब अधख्ष आज सुवास पॉने साथ बज़े सीवे की एक टीम यहाँ पहुँची और आप देख सकते हैं केंद्र जुस्तरक्ष बला है इस बलो की तैनेती उनके घर के बाहर है सीवे की एक टीम यहाँ पहुँची और पहुचने के बाद कम से कम एक घंटा 20 मिनिट इस गेट के बाहर रूपना परा सीवेटिब को कियोंकि संदीव घोश के बुलाय जा रहा था यहां जो कॉलिंग बिल है कॉलिंग बाद का बाहर आया संदीव घोश आठ बच कर पाँंच पर यह गेट खोल के बाहर रहा है और स विए की से जो अफिसलों के साथ उनने बात की इसके बाद 8 बचकर 10 मिनिट पर सिविया की टीम अंदर गया और इस वाक्त रेट जारी है यह जो केस है जो आजी कर हॉस्पिटल में जो फिनेंशियल मिसकॉंडक्ट का जो एलिगेशन लगी थी जो भोटा लाखा जो एलिगेशन लगी थी उस केस में इस वाक्त रेट जारी है और जो आजी कर हॉस्पिटल में जो रेप और माडर के इसके जो इन्वेसिशन चल रही थी के साथ अब देख सकते हैं सीवे के ऑफिसर अभी बाहार रखिए कुलकात पुलिस के साथ बाचित चल रही है राजेश साहा की रिपोर्ट देख रहे थे राजेश साहा इस वक्त हमारे सयोगी जुर्भी चुके हैं लाइव सीधा रुख करते हैं पश्रमंगाल कुलकाता का राजेश आपकी मौझूदगी कहां पर है और इस वक्त क्या सीवे आई की टीम अभी घर में मौझूद है तलाशी अभ्यान क्या अभी भी तमाम ठीकानों पर और दफ्तर समेत जो डॉक्टर्स हैं उनके हाँ चल रही है सीवे आई की तरब से जी बिल्कुल अशुतोष इस वक्त मेरा मौझूदगी है कुलकाता की बेले घाटा इलाका में और मेरे पीछी जो मौकन आपको दिख रही है यह डॉक्टर संदीब घोष जो की आरजीकर हस्पिरिल की पूर्भ अधक्ष उनीका घर है और इस घर के अंदर इस वक्त सीवे के रेट चल रही है और आपको बता दू यह जो रेब माडर की जो केस होई थी जो हत्यकांड की केस होई थी उसके इलावा संदीब घोष के खिलाब काफी सरे आरोप थे जो फिनेंशल मिसकॉंडक्ट की घोटाला की ब्रस्ट चार की काफी सरे आरोप उठ रही थी और यह जो अरजीकर हॉस्पिटल की डेपुटी सूपर थे आक्तार आली उन्होंने यह अरप लगाया डक्टर संदीब घोष के खिलाब की उन्होंने जो जब दोहजर एकीस से दोहजर चौवीस तक जब प्रिंसिपल थे उस टाइम अरजीकर हॉस्पिटल ने काफी सारे सीर्फ संदीब घोष का घर ही नहीं इनके इलावा और दो खर है जो डोक्टर संजय वसिस्थ है जो कि अरजीकर हॉस्पिटल की पूरब सूपर थे एमेजब़ीपी थे और इनके अलावा डोक्टर डिवाशी शोम है जो कि आजीकर हॉस्पिटल की फॉरंसिक मेडिसिन की है उनका घर में भी इस वाक्त चापे मारी जारी है क्योंकि यह जो दो डॉक्टर है दो डॉक्टर संदीब घुष की कफी करीबी माना जाता था तो उन लोग का नाम भी जो कंप्रेंट लेटर में था डॉक्टर अक्टर अली के तरफ से इसके बाद सीवी आई काले फार रेजिस्टर की फैर रेजिस्टर करने के बाद आज सुवा से इस संदीब घुष की घर के अंदर रेट चल रही है मेरे साथ अब एक परोसी है डॉक्टर संदीब घुष की परोसी बस बगल में रहते हैं उनको थोड़ा सा पूछना चाहेंगे अब डॉ परेशियों को डराता था पुलिस को बुलाता था हर बात पे पूलिस को फोन करता था कि यह अरोप साच है यह मेरे साथ हुआ है लास्ट वान माईने का पहले उनका साथ थोड़ा इधर रास्ता में गारी रखने के बस्ते थोड़ा हम लोग का साथ होड़ बात चीत हुआ तब नेवर के चलते हम लोग सोचा जे ये तो हर रोज होता ही है हर पड़ा में ही होता है तो हम लोग चुप-चुप चले गए वो क्या किया वो इदार में पुलिस पोसास्वन को मेरे खिलाब कम्प्लेइन किया पोसासवन हमको बोलाया जे आप उसका साथ निगोशियासवन कर लिए नहीं तो पुलिस उनका पक्स में ही बात करते थे हर चोटा बात में उसका देखा रहा था उसका बहुत पावार है पावार्फुल एक ठो हमारा बगल में राता है यही चलते वो पावर देखार अशुति जैसे के अपने सुने उनका परोसी का दावा है क्या और भी परोसी कंप्लेंट करते हैं क्या तमाम लोग वहां सपस रहते होंगे क्या और परोसी के सब शिकायत है कि हर बातों पर ये अपने पोलिस की धौंस या फिर पावर को दर्श अशुतिश मेरे साथ एक परोसी है इनका जो दावा था कुछी दिन पहले उन्हीं के साथ डॉक्टर संदीब गोष का एक ऑल्टरकेशन हुई थी गारी पार्किंग को लेकर लेकिन उनका जो पती है उनका पती को ठेट किया गया था डॉक्टर संदीब गोष और इसका बा संदीब को उसका वाइफ ने किया इनका वाइफ ने क्या होता किया वो लोग हर बात पर लोग के खिलाब पुलिस में जाता था दो हजार 21 में भी गये थे हमारा डिये नहीं उसका जो 85 का जो उसका परोसी है उसके उसका साथ मैनोल लेकर और एक बाउंडरी वाल लेकर बच जो कुछ आपको भी कहा था हां कुछ दिर मैंने टेंथ चुलाई को मेरा साथ भी हुआ था उसका एक गड़्डी था इकिया ब्लू कलर का था वो यह खाड़ा था और मैंने फोर्वीलर लेकर महलों में घुशने के लिए आई थी और मेरा स्पेस नहीं था घुशने का उस मैंने बोला थोड़ा साइब दीजिए मैं चला जाओंगी लेकर उन्होंने मिने को कहा बापास घुम के जाओ और अपने खुद सोना की गारी पार्किंग गारी पार्किंग को लेकर उनके साथ होट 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 अल्टरोक्रिशन हुआ और इसके बाद इनके बिल्कुर देखे राजेश जब ये फाइल खुलती है तो हर कला ही खुल जाती है पडूसी ने भी लगे हाथ पूरी जो आप बीती है उन्होंने सुना दिया है राजेश बहुत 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 शुक्रिया आप नजर बनाकर रखिएगा दोबारा आप काम रुख करेंगे इस बीच सी अधीब गोश्च के घर पर दस्तक दे दी और देर घंटे इंतजार के बाद दर्वाजा खोला गया उनके साथ दो सीनियर डॉक्टर्स के घर भी चापे मारी हुई और पुरव वाइस प्रिंसिपल अक्तर अली की शुकायत पर केस सी बी आई को सौपा गया था जिस अस्पताल में लेडी डॉक्टर का गद्र हुआ उसी अस्पताल में होती थी धांदली उसी अस्पताल में पैसे का बड़ा हेर फेव चात्रों से वसूली के संगीन आरो टिंडर से लेकर डिट बोड़ी तक में खेल अब सी ब्याई खोले की हर राज खोलकाता रेप और मर्डर कान की जाच अब गहरी होती जा रही है जिस लेडी डॉक्टर का रेप करकी कतल किया गया उस केस की जड़े और भी जगों पर मिल सकती है वो मामले खुल कर सामने आ सकते हैं जिनका नाता इस डॉक्टर के गतले से हो सकता है मंतल सरकार ने धांदली की जाच के लिए एसाइटी बनाई थी लेकिन हाई कोट ने कहा कि ये मामला भी सी ब्याई को ही जाच ना चाहिए और अब रविवार की सुवाजे सी ब्याई एक्शन में है सी ब्याई ने तावर तोड़ 15 चकों पर छापे मारी कर दी है हर जगा तलाशी हो रही है ये पूर प्रिंसिपल संदीब घोश का घर है जहां करफचन केस की जाच के लिए सुबा ही सी ब्याई पहुच गए संदीब घोश पर ही करफचन की आरोप है दो बार उनका ट्रांसफर भी हुआ था लेकिन रसूक के भूते वो आरजी कर अस्पताल में ही बने रहे और ये आरजी अस्पताल की फॉरंसिक मेडिसिन से जुड़े डॉक्टर देबा शीश सोम का घर है जहां सी ब्याई टीम ने छापा मारा है सी ब्याई से पहले करफचन और वित्ती धांद्री की जाच का काफी कुछ काम एसाइटी ने कर भी दिया था देखिए किस तरह कल ही एसाइटी ने वित्ती धांद्री की सबूत और दसवेज ले जाकर सी ब्याई को सौंपे थे करफचन केस की चांच में जो लोग शक के खेरे में हैं उनमें संती घोश, देबाशीश सोम और संजे वशिष्ट है वित्ती धांद्री को लेकर जिस रफ़तार से एक्शन हो रहा है और जिस तरह से हाई कोटनी ये मामला सी ब्याई को सौंपा उससे कई सवाल पैदा होते हैं मसलिन क्या अस्पताल में ऐसा कुछ गलत हो रहा था जिसकी जानकारे पिरित लेडी डॉक्टर को थी क्या अस्पताल की धांद्री को छुपाय जा रहा था क्या राज खुलने के टर से लेडी डॉक्टर को रास्ते से हटाया गया क्या अस्पताल की धांद्री का इस रेप और मडर की से कोई गहरा नाता है सारे आरोपों के केंदर में है संजय खोश जिन से 9 दिन में 100 घंटे से ज़ादा की पोश्टाज हो चुकी है Bureau Report आज तक पुरे सच की तलाश है और इसके लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया गया है तमाम तक्नीक का भी इस्तमाल किया जा रहा है साहता लिया जा रहा है दिली से टीम गई हुई है साइकलोर्जिकल और देखें करॉप्शन केस में ये चापे मारी चल रही है गोश पर शेकंजा है और इसके अलावा अब छे तस्वीरों को देखे ज़रा करॉप्शन पर चोट की बारी है इसलिए ये चापे मारी हो रही है कल छे का पॉलिग्राफ टेस्ट हुआ आज संजय रोय का पॉलिग्राफ टेस्ट संदीब घोश के घर सुबह ही 6 बजे पहुँच गए CBI की टीम अब इनसाफ का इंधजार है किस तरह से आप देख सकते हैं भारी बारिश और सरकों पर पानी जमा है लेकिन फिर भी लोग सैक्रों लोग प्रदर्शन करते हैं कभी लगतार प्रोटेस्ट में निकल रहे हैं और वहीं आरोपी संदीब की बाइक भी जब्त की गई है